इसी बीच एक और बड़ी खबर बता दें, Patna NEET paper leak मामले में सीबीआई का एक्शन तेज हो चुका है। Bihar में गिरफ्तार आरोपियों की दिल्ली में पेशी। राउज एवेन्यू कोर्ट में सात आरोपियों की पेशी होगी। सीबीआई कोर्ट से आरोपियों की रिमांड मांगेगी। Bihar से सीबीआई ने गिरफ्तार किए थे तेरह आरोपी। हमारे सहयोगी सौरभ जुड़ चुके हैं सीधे लाइव। सौरभ, लगातार गिरफ्तारियां हो रही है। अगर देखा जाए Bihar से तेरह आरोपी गिरफ्तार हुए थे, कई कनेक्शन, लेकिन मास्टरमाइंड आपने देखा कि Bihar से निकला। बड़ा सवाल, मैं फिर से वही कहूंगी कि गिरफ्तारियां हुई है, मास्टरमाइंड की बात की जाए बताया जा रहा है, लेकिन क्या वाकई आपको लगता है जो नेटवर्क, जो एक कनेक्शन, क्या उसका खुलासा हुआ है? इस पर कब शिकंजा कसा जाएगा? सीबीआई की तरफ से क्या कुछ कहा जा रहा है, कुछ अपडेट आपके पास?
जी बिल्कुल अंजलि, सबसे बड़ी बात है कि सीबीआई की जांच जो है वह काफी तेज हो गई है। आज सुबह से दो टीम जो सीबीआई की है वो लगातार पूछताछ कर रही है। सबसे बड़ी बात है कि आशुतोष और मनीष को सीबीआई ने रिमांड पर लिया है, पांच दिनों का रिमांड पर लिया है और उससे भी लगातार पूछताछ की जा रही है। इसके पहले आपने देखा होगा कि चिंटू को भी सीबीआई ने सात दिनों के रिमांड पर लिया है और उससे अलग पूछताछ कर रही है। और सबसे बड़ी बात है कि सीबीआई की जो टीम है वो वारदात वाले जगह पर ले जाकर आरोपियों से पूछताछ कर रही है। इसके अलावा एक टीम जो है वह आज सुबह से ही पटना के बेऊर जेल में जाकर उन तेरह आरोपियों से पूछताछ कर रही है, जिन आरोपियों को सबसे पहले गिरफ्तार पटना के शास्त्री नगर थाने की पुलिस ने की थी।
हम्म। हम्म। बिल्कुल सौरभ, जैसा कि आपने जिक्र भी किया कि सीबीआई ने जांच तेज कर दी है, क्योंकि देखिए बड़ा सवाल है, इतना बड़ा आप कह सकते हैं पेपर कांड हुआ है, अब कई सारे कनेक्शन सामने आ रहे हैं।
और उसी स, उसी तेरह में से जो सात आरोपी।
हमारे साथ जुड़ने के लिए आपका शुक्रिया। आगे भी खबर पर अपडेट लेते रहेंगे। इसी बीच एक और बड़ी खबर की ओर रुख कर लेते हैं।